जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, महान ग्रह मंगल 22 मार्च की रात को दस बजकर छः मिनट पर धनु राशि की यात्रा संपन्न करके अपनी उच्च की राशि मकर राशि में प्रवेश कर जाएँगे। यहाँ ये पहले से ही विराजमान शनिदेव के साथ मिलकर महायुति का निर्माण करेंगे। मकर राशि में ये चार मई तक रहेंगे, आठ बजकर सैंतीस मिनट तक। इसके बाद कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। मकर राशि शनिदेव की राशि है और मंगल की उच्च राशि है। मंगल और शनि की इस युति का आइए जानते हैं मेष राशि के जातकों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। दोस्तों, आपकी राशि के दशम भाव में ये गोचर होने वाला है। उच्च राशिगत होना आपके लिए तरह तरह की कामयाबी दिलाएगा। विशेष करके नौकरी में पदोन्नति, नौकरी में मान सम्मान, नए अनुबंध की प्राप्ति के योग बनेंगे। लेकिन स्वभाव पर इनकी नीच दृष्टि के प्रभाव स्वरूप पारिवारिक कलह से आप मानसिक रूप से थोड़े से परेशान रह सकते हैं, ग्रह क्लेश बढ़ेंगे। इनकी दृष्टि आपके स्वभाव पर नीच की होगी, जिस वजह से पारिवारिक कलह बढ़ेंगे। माता के स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना होगा। भूमि, भवन, अचल संपत्ति का योग बनेगा। समाज में मान प्रतिष्ठा मिलेगी और कार्य क्षेत्र का विस्तार भी होगा। आपको नौकरी के, व्यापार के एक से अधिक स्रोत आय के लिए खुलेंगे, जिससे आप अपनी अचल संपत्ति को बढ़ा सकते हैं। भूमि, भवन, मकान और यातायात का कोई साधन आप खरीद सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपके विस्तार होगा, आय के नए स्रोत आपके लिए खुलेंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।